Hello friends, welcome back to my channel. My name is Ankur Mendiratta. दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करेंगे kantara मूवी के बॉक्स ऑफिस कलेक्शन की। अभी तक ये टोटल इंडिया से और ओवरसीज से कितना ले चुकी है और इस और सबसे बड़ा रीज़न इस फिल्म के साथ पब्लिक क्यों कनेक्ट हो रही है, हार्ट टू हार्ट क्यों कनेक्ट हो रही है, इस फिल्म को लोग इतना ज़्यादा प्यार क्यों दे रहे हैं, उसके बारे में बात करेंगे। सबसे पहले मैं बताता हूँ कलेक्शन और इसकी स्क्रीन्स के बारे में। देखो, इंडिया में फिल्म रिलीज़ हुई है 600 स्क्रीन्स पर और ओवरसीज़ में सिक्स हंड्रेड, 650, तो टोटल 1250 स्क्रीन्स हो गई। अब डे वन पर इस मूवी का आया था 3.70 करोड़, डे टू पर आया 6.45 करोड़, डे थ्री संडे वाले दिन आया 8.30 करोड़, तो वीकेंड हो गया 18.45 करोड़। अब देखिए मंडे को, मंडे को फ्राइडे से ज़्यादा आया, आया 5.80 करोड़, ट्यूसडे आया 6.02 करोड़ और डे सिक्स यानी कि कल का दशहरे वाले दिन का अप्रॉक्स आ रहा है 8.70 करोड़ और ये 9 टू 10 भी जा सकता है, बहुत ज़्यादा उम्मीद है। तो यार इसका टोटल बन जाता है 38.97 करोड़। ये हो गया है नेट। ग्रॉस बनता है 46.80 और ओवरसीज से आ चुका है 4.28 करोड़, तो टोटल हो जाता है 51.08 करोड़। मतलब सुपर हिट का वर्डिक्ट तो इस फिल्म को मिल चुका है। अब यार देखो, आज जो डे सेवन है इसकी आज की भी प्रेडिक्शन आ रही है 4 करोड़ प्लस, जो कि अपने आप में ही एक बहुत बड़ा नंबर है। अब हम बात करते हैं पब्लिक इससे कनेक्ट क्यों कर रही है। देखो, मेरे को जो लगता है, मैंने बहुत रिसर्च करा, मेरे को जो लगता है इस फिल्म को जब मैं देख रहा था, देखो मुझे लगता है कि इस फिल्म में ना ज़ीरो फिल्टर है। ज़ीरो फिल्टर मतलब कि जो वहाँ का रियल ट्रेडिशन है, वहाँ का जो जुड़ाव है लोगों का, ये वही दिखाया गया है। मतलब सिनेमैटिक लिबर्टी लेने के लिए भी बहुत कम फीचर यूज़ किए गए हैं, मतलब जो रियल है वो दिखाया गया है। इसलिए पब्लिक ना हार्ट टू हार्ट कनेक्ट कर रही है। मतलब रियलिस्टिक फिल्में की कमी है हमारे समाज में और ये वही फील कराती है। पब्लिक को इमोशनली कनेक्ट करने के लिए भी ना ओवरडोज नहीं दिया गया है, जो है वही दिखाया गया और पब्लिक खुद ब खुद इमोशनली हार्ट टू हार्ट इस फिल्म से कनेक्ट हो रही है। तो मुझे जो लगता है ना, इसका सबसे बड़ा हिट होने का, सुपर हिट होने का कारण ये है कि पब्लिक के फिल्म दिल, दिल में फिल्म बस चुकी है। जो दिखाया गया है ना वो लोगों को बहुत ज़्यादा अट्रैक्ट कर रहा है और वर्ड ऑफ माउथ इतना स्ट्रांग है, ये फिल्म रुकने वाली नहीं है। देखो कल से वीकेंड स्टार्ट है तो 51 करोड़ हो चुका है। ये फिल्म अगर 100 करोड़ कर लेगी ना तो कोई भी शॉकिंग न्यूज़ नहीं होगी। बस यही बताना था। वीडियो में कुछ अच्छा लगा हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर देना, वीडियो को लाइक कर देना, बेल आइकन को हिट कर देना ताकि आपको और भी ऐसे वीडियो मिलते रहें। Thanks for watching.